So hello friends, today we are going to learn a chapter Dr. Dolittle learns a new language. So आप यहाँ स्टार्टर देख सकते हैं कि how do animals communicate. Animals बातचीत कैसे करते हैं एक दूसरे से। नेम द एनिमल्स दैट. आप वहाँ कुछ पिक्चर्स देख सकते हैं एनिमल्स की और हिंट्स भी देख सकते हैं वन टू थ्री फोर। तो हम अभी स्टार्ट करते हैं इसको। Greet each other by touching hands, मतलब welcome each other by touching hand. ऐसा कौन सा एनिमल हो सकता है? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सोचा, ये तो चिंपैंजी है। Second, stretch their front legs out in front of them and lower their bodies when they want to play. अपने आप को स्ट्रेच करते और अपनी बॉडी लोअर पीछे कर लेते जो वो खेलना चाहते। तो ये आप सही सोच रहे हो, तो डॉग है। Show affection by interviewing their long nose. वो दिखाते अपना प्यार अपनी लंबी सी नाक को हिला हिला के। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सोचा, ये एलिफेंट है। Stick out their tongue to show anger. अपनी जीभ निकालते हैं ताकि वो अपना गुस्सा दिखा सके। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सोच रहे हो, ये तो गोरिल्लाज है। सो फ्रेंड्स, अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करेंगे। John Dolittle MD was a proper doctor and he knew a whole lot. John Dolittle एक प्रॉपर डॉक्टर थे जिनको बहुत कुछ पता था। He lived in a little town called Pud Puddleby on the Marsh. वो एक शहर में रहते थे जिसका नाम था पुडली बाय ऑन द मार्श। वो एक छोटा सा टाउन है। All the people young and old knew him well. सारे वहाँ पे जो इंसान रहते थे, चाहे वो जवान हो चाहे बूढ़े हो, वो उनको जानते थे। And whenever he walked down the street in his high hat, everyone would say, there goes the doctor, he is a clever man. और जब भी वो अपनी स्ट्रीट से जाते थे अपनी लंबी सी हैट पहनकर, तो सब वो कहते थे वहां से वो डॉक्टर जा रहे हैं, वो बहुत चालाक आदमी है।
चालाक और इंटेलिजेंट आदमी है। And the dogs and the children would all run up and follow behind him, and even the crows that lived in the church tower would caw and nod their heads. तो जो डॉग्स और चिल्ड्रन थे वो भी उनके भागते भागते पीछे चलते रहते थे, और यहाँ तक कि जो क्रोज चर्च में रहते थे वो भी को को करने लग जाते थे और अपने सर हिलाते थे। The, the house he lived in on the edge of the town was quite small, but his garden was very large and had a wide lawn and stone seats and weeping willows hanging over. So उनका घर थोड़ा छोटा था, वो एज था, टाउन के एज पे था, और पर उनका गार्डन बहुत बड़ा था और उनका लॉन भी बहुत बड़ा था, और उनके पास स्टोन की सीट्स थी जिन जिसके पीछे एक ट्री होता है वीपिंग विलोज, वो थे। He was very fond of animals and kept many kind of pets. उनको बहुत शौक था एनिमल्स का और उनने बहुत सारे पेट्स रखे हुए थे अपने पास। Besides the goldfish in the pond in his garden, he had rabbits in the pantry, white mice in his piano, a squirrel in the linen closet and a hedgehog in the cellar. उनके पास ए-, एक गोल्डफिश थी उनके गार्डन में और पॉन्ड के अंदर। He had rabbits in the pantry. उनके पेंट्री में रैबिट्स थे। And white mice in the piano. और देखो उनके पियानो में वाइट माइस रहते थे। A squirrel in his linen closet. उनके लाइनन क्लोजेट में एक स्क्विरल रहती थी। And hedgehog in the cellar. So friends, cellar का मतलब होता है एक अंडरग्राउंड रूम जहाँ पे हम चीज़ें स्टोर कर सकते हैं, पर उन्होंने वहाँ एक हेजॉग रखा था। सो फ्रेंड्स, पेंट्री का मतलब होता है एक क्लोजेट जैसी जगह जहाँ पे हम खाना वाना कुछ भी स्टोर करके रख सकते हैं, पर उन्होंने वहाँ रैबिट रखे थे। और क्लोजेट मतलब होता है अलमारी जहाँ पे हम अपने कपड़े रखते हैं, और उन्होंने क्लोजेट में स्क्विरल, स्क्विरल रखी हुई थी। सो ओके फ्रेंड्स, आज हम 126 पेज की एक्सप्लेनेशन ख़त्म कर चुके हैं। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए तो प्लीज़ subscribe करना, और अगर आपको जल्दी से जल्दी मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए तो बेल आइकन पर ज़रूर दबाना। और फ्रेंड्स, अगर आपको किसी और चैप्टर की भी एक्सप्लेनेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, मैं उसकी भी करूँगा। So friends, bye.